स्वागत है आप सभी का सीटेट नवंबर 2012 के क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन के पार्ट थ्री में। इसमें हम सीडीपी के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इससे पहले के वीडियोस को अगर आपने ना देखा हो तो उनकी लिंक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्राप्त कर सकते हैं और उन्हें देख सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, भाषा में अर्थ की सबसे छोटी इकाई है। ऑप्शन ए है रूपिम, ऑप्शन बी है स्वनिम और ऑप्शन सी है संकेत प्रयोग विज्ञान, ऑप्शन डी है वाक्य।
ए है
तो भाषा की भाषा में अर्थ की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो स्वनिम होती है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुबुद्धि सिद्धांत निम्नलिखित निहितार्थ देता है। ए है विविध तरीके से सीखने का आकलन किया सकता है। बी है संवेगात्मक बुद्धि बुद्धि लब्धि से संबंधित नहीं है। सी है बुद्धि लब बुद्धि प्रक्रमण में संक्रियाओं का एक विशिष्ट समुच्चय समाधान के लिए किया सकता है, किया जाता है। और डी है विषयों को विभिन्न तरीके से प्रस्तुत किया जा किया जा सकता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा, यानी बुद्धि प्रक्रमण संक्रियाओं का एक विशिष्ट समुच्चय समाधान के लिए प्रयोग किया जाता है। इस ये बुद्धि लब्धि बहुबुद्धि सिद्धांत से संबंधित नहीं है। बाकी अन्य तीनों कथन बहुबुद्धि सिद्धांत से ही संबंधित है कि विविध जो सीखने बच्चे ने कितना सीखा इसका आकलन हम विभिन्न तरीकों से कर सकते हैं। संवेगात्मक बुद्धि यानी जो इमोशनल इंटेलिजेंस है वो आईक्यू से रिलेटेड नहीं है और विषयों को विभिन्न तरीकों से हम प्रस्तुत कर सकते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिकतम रूप से अभिप्रेरित करता है? यह है असफलता से बचने के लिए अभिप्रेरणा, बी है बहुत सरल एवं कठिन लक्ष्यों का चयन करने की प्रवृत्ति, सी है लक्ष्यों को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि, डी है बाह्य कारक। तो असफलता से बचने के लिए अभिप्रेरणा ये सीखने के लिए आपको कुछ समय के लिए प्रेरित कर सकती है, लेकिन अधिकतम रूप से ये चीज़ कि आप फेल हो जाएंगे इसलिए सीखिए, ये अधिकतम समय तक आपको अभिप्रेरित नहीं कर सकता है। बहुत सरल या फिर बहुत कठिन लक्ष्य ये भी अधिकतम रूप से अब आपको मोटिवेट नहीं कर सकता है, यानी सीखने के लिए सबसे अधिक रूप से ये मोटिवेट नहीं कर सकता है। सीखने के लिए अधिकतम रूप से जो कथन आपको यानी जो प्रयास या फिर जो चीज़ आपको अधिकतम रूप से अभिप्रेरित कर सकती है वो है कि लक्ष्यों को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि, यानी लक्ष्य को प्राप्त करने पर आप आत्मसंतुष्टि महसूस करें या आप इंटरनल रूप से उस चीज़ को करने के लिए मोटिवेट हों, तो तभी आप जब आप किसी चीज़ को खुद से करना चाहें यानी आप आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होंगे तो वो जो अभिप्रेरणा है वो लंबे समय तक आपको सीखने के लिए प्रेरित करती रहेगी। डी है बाह्य कारक। बाह्य कारक भी लंबे समय तक या अधिकतम रूप से एक लंबे समय तक के लिए आपको प्रेरित नहीं कर सकता है। तो अधिकतम रूप से जो चीज़ आपको प्रेरित कर सकती है वो है लक्ष्यों को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि यानी आत्मसंतुष्टि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि लब्धांक जो है समानता से संबंधित है। ए है उच्च, सी है कम से कम, बी है मध्यम और डी है पूर्ण रूप से शैक्षणिक। तो बुद्धि लब्धांक जो है वो उच्च रूप से निष्पादन से संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सोलह वर्षीय बच्चा बुद्धि लब्धि परीक्षण में पचहत्तर अंक प्राप्त करता है, उसकी मानसिक आयु क्या होगी? तो एक सोलह वर्षीय बालक है जो कि आईक्यू टेस्ट में पचहत्तर अंक प्राप्त करता है, आपको उसकी मानसिक आयु ज्ञात करनी है। तो जब हम आईक्यू की बात करते हैं तो आईक्यू को मापने के लिए जो फार्मूला यूज़ किया जाता है वो होता है M A I Q M A upon C A into hundred. M A जो होती है वो आपकी मानसिक आयु होती है, यानी मेंटल एज होती है, और जो सी ए होती है वो क्रोनोलॉजिकल एज या फिर कालानुक्रमिक वायु आयु या फिर उसे हम वास्तविक आयु भी बोलते हैं। तो बच्चे की जो वास्तविक आयु है वो तो सोलह वर्ष है और इसमें आपको मानसिक आयु ज्ञात करनी है। बच्चा सोलह, बच्चे की जो वास्तविक आयु है वो सोलह वर्ष है और उसकी मानसिक आयु क्या होगी? तो मानसिक वास्तविक आयु वो होती है जितने साल का बच्चा है और मानसिक आयु होती है जिस आयु तक बच्चे का मानसिक विकास हुआ है। यानी यदि एक सोलह वर्षीय बालक बारह वर्ष तक के बच्चों के लिए जो कार्य निर्धारित करता किया गया है उन्हें ही करने में सक्षम है, उससे ऊपर के यानी जो तेरह वर्ष या फिर अपने अपने आयु वर्ष के अनुसार कार्य करने में सक्षम नहीं है तो उसका हम मानसिक विकास हम बारह वर्ष तक के बच्चे के समान ही मानेंगे। तो इसलिए जो सोलह वर्ष का बच्चा है जो कि आईक्यू टेस्ट में पचहत्तर अंक प्राप्त करता है, उसकी जो मानसिक आयु होगी वो बारह वर्ष होगी, यानी उसका मानसिक विकास बारह वर्ष के बच्चे के जितना हुआ है और उसकी जो वास्तविक आयु है वो सोलह वर्ष है। इसका सही आंसर हो जाएगा बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थियों के पोर्टफोलियो के लिए सामग्री का चयन करते समय का हमें ज़रूर होना चाहिए, किस चीज़ का हमें ध्यान रखना चाहिए। ये है कि अन्य शिक्षकों के समावेशन को या विद्यार्थी समावेशन को, सी है अभिभावक समावेशन को या फिर डी है विद्यार्थी बहिष्करण को। तो जब हम विद्यार्थियों के पोर्टफोलियो के लिए सामग्री का चयन करते हैं तो हमें विद्यार्थियों के समावेशन का भी ध्यान रखना चाहिए। यानी विद्यार्थियों के पोर्टफोलियो का की सामग्री का चयन करते समय विद्यार्थियों का समावेशन समावेशन जरूर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सफल समावेशन को निम्न की निम्न को निम्नलिखित की आवश्यकता होती है, यानी किस चीज़ की आवश्यकता होती है सफल समावेशन को सिवाय, यानी सफल सफल समावेशन के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है और किस चीज़ की आवश्यकता नहीं होती है। यानी इसमें आपको ये देखना है कि कौन सी ऐसी चीज़ है जिसे हमें जिसकी आवश्यकता हमें सफल समावेशन के समय नहीं होती है। यह है संवेदनशील बनना, तो इसकी आवश्यकता हमें होती है, यानी सफल समावेशन अगर करना है, बच, सभी बच्चों को अच्छे से इंक्लूड करना है तो हमें हमें संवेदनशील होना चाहिए, होना पड़ेगा या नहीं होना चाहिए। बी है पृथक्करण, सी है अभिभावकों की भागीदारी, तो ये भी आवश्यक है, और डी है क्षमता संवर्धन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पृथक्करण, यानी समावेशन के लिए पृथक्करण की कोई आवश्यकता नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय में लिंग भेदभाव से बचने का सर्वोत्तम तरीका हो सकता है, यानी किस तरीके के माध्यम, किस तरीके से हम लिंग भेदभाव से बच सकते हैं या बच्चों को लिंग भेदभाव के प्रति जागरूक कर सकते हैं। ए है शिक्षकों द्वारा उनके लिंग पक्षपातपूर्ण व्यवहारों व्यवहारों का अभिसंज्ञान। बी है पुरुष एवं महिला शिक्षकों को समान संख्या में भर्ती करना, तो इसके माध्यम से ज़रूरी नहीं है कि लिंग भेदभाव को खत्म किया जा सके। सी है विद्यालय में लिंग भेदभाव को दूर करने के लिए नियम बनाना और उनका कड़ाई से पालन करना। ये जब ये एक उपाय हो सकता है लेकिन सर्वाधिक प्रभावी नहीं होगा, क्योंकि जब तक हम बच्चों को लिंग पक्षपातपूर्ण व्यवहारों के प्रति जागरूक नहीं करेंगे या शिक्षक उसको अपने व्यवहार में नहीं लाएँगे, नहीं शिक्षक का व्यवहार जब तक पक्षपातपूर्ण होगा तब तक कितने भी नियम बना लिए जाएं, लिंग भेदभावपूर्ण जो व्यवहार है, पक्षपातपूर्ण जो व्यवहार है, उन्हें दूर नहीं किया सकता है। सी है कि संगीत प्रतियोगिता के लिए लड़कियों की अपेक्षा अधिक लड़कों का चयन करना, तो ये भी लिंग भेदभाव से बचने का तरीका नहीं है, क्योंकि लड़के या लड़कियों में भेद करना, भेदभाव करना ही लिंग पक्षपातपूर्ण व्यवहार है। यदि हम संगीत प्रतियोगिता के लिए लड़कियों की अपेक्षा अधिक लड़कों का चयन करते हैं तो ये भी लिंग पक्षपातपूर्ण व्यवहार ही होगा, और यदि हम लड़कों की अपेक्षा अधिक लड़कियों का चयन करते हैं तो ये भी पक्षपातपूर्ण व्यवहार होगा। तो इसलिए संगीत प्रतियोगिता के लिए उन बच्चों का चयन करना चाहिए जो कि योग्य हैं, जो जिनकी संगीत में रुचि है। तो इसका जो सही आंसर आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, शिक्षकों द्वारा उनके लिंग पक्षपातपूर्ण व्यवहार का संज्ञान लेना। ये सर्वोत्तम तरीका हो सकता है लिंग भेदभाव से बचने का, क्योंकि शिक्षक जैसा व्यवहार करेगा बच्चे भी उसका अनुकरण करते हैं, बच्चों के व्यवहार में उसका प्रभाव दिखाई पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सह शैक्षणिक क्षेत्रों में निष्पादन के आधार पर शैक्षणिक क्षेत्रों में निष्पादन के स्तर को बढ़ाने का औचित्य स्थापन किस आधार पर किया जा सकता है? ए है कि यह हाथ से किए जाने वाले श्रम के प्रति सम्मान विकसित करता है। बी है यह वैयक्तिक भिन्नताओं को संतुष्ट करता है। सी है यह हाशियाकृत विद्यार्थियों के लिए प्रतिपूरक भेदभाव की नीति का अनुगमन करता है। और डी है यह सार्वभौमिक धारण धारण को सुनिश्चित करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ये वैयक्तिक विभिन्नताओं को संतुष्ट करता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय में नियमित उपस्थिति के लिए वंचित बच्चों को प्रोत्साहित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका सर्वाधिक उपयुक्त होगा? ए है आवासीय विद्यालय खोलना, बी है बच्चों को आवासीय विद्यालय आने की अनुमति न देने को कानूनन दंडनीय अपराध बनाया जाए, सी है विद्यालय द्वारा बच्चों को एकत्रित करने वाले एक व्यक्ति को नियुक्त किया जाए जो प्रतिदिन घरों से बच्चों को लेकर आए। और सी है बच्चों को आकर्षित करने के लिए प्रतिदिन पाँच रुपए दिए जाएं। तो इसका जो सबसे उपयुक्त तरीका होगा यानी सर्वाधिक उपयुक्त तरीका जो होगा वो होगा आवासीय विद्यालय खोलना। ये आवासीय विद्यालय खोलकर हम वंचित बच्चों को उपयुक्त तरीके से शिक्षा दे सकते हैं, यानी सर्वोत्तम तरीके से शिक्षा दे सकते हैं। क्योंकि आवासीय विद्यालय में बच्चों को उनके जो उनकी बेसिक नीड्स है उस वो भी प्रोवाइड की जाएंगी और उन्हें एजुकेशन भी, एजुकेशन का जो माहौल है वो भी अच्छा उपलब्ध कराया जाएगा। इसलिए आवासीय विद्यालय खोलना सबसे उपयुक्त ऑप्शन होगा कि वंचित बच्चों की शिक्षा को यदि हमें प्रोत्साहित करना है तो हमें आवासीय विद्यालय खोलना चाहिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.